नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Hindi web portal. दोस्तों, आज के इस शानदार वीडियो में हम आपको साउथ इंडियन की टॉप 10 ब्यूटीफुल एक्ट्रेस के बारे में बताएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में पास में बने बेल आइकन बटन को ऑन ज़रूर कर लेना, जिससे हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आजकल बॉलीवुड से ज़्यादा साउथ की फिल्में चल रही हैं और इसका एकमात्र कारण है साउथ की खूबसूरत और प्रतिभाशाली अभिनेत्रियां, जो कि आजकल बॉलीवुड की अभिनेत्रियों को टक्कर देती है। और तो और कुछ ऐसी भी बेस्ट साउथ एक्ट्रेसेस हैं जो बॉलीवुड की एक्ट्रेसेस से कहीं आगे हैं। तो आइए आपको बताते हैं 2022 की टॉप 10 साउथ इंडियन की खूबसूरत हीरोइनों के बारे में। दोस्तों, इस लिस्ट में नंबर एक पर है Rashmika Mandanna. दोस्तों, रश्मिका साउथ इंडियन की एक जानी मानी अभिनेत्री हैं जो बहुत ही कम समय में हम भारतीयों के दिलों में आज कोई ऐसा शख्स नहीं है जो Rashmika Mandanna को न जानता हो। Rashmika Mandanna एक भारतीय फिल्म अभिनेत्री और मॉडल हैं जो मुख्य रूप से कन्नड़ और तेलुगु फिल्मों में काम करती हैं। Rashmika Mandanna का जन्म दिनांक 5 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे कोडागू, कर्नाटक के एक मध्यम वर्ग के परिवार में हुआ। इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत कन्नड़ फिल्म किरिक पार्टी से की थी। Rashmika Mandanna को कर्नाटक में कर्नाटक क्रश कहकर बुलाया जाता था, पर अब इन्हें नेशनल क्रश ऑफ इंडिया के रूप में लोग जानने लगे हैं। रश्मिका दक्षिण भारत की एक सफल अभिनेत्री साबित हुई हैं और यही वजह है कि Rashmika Mandanna हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर हैं। नंबर दो, पूजा हेगड़े। दोस्तों, पूजा हेगड़े एक ब्यूटीफुल अभिनेत्री और मॉडल हैं। इन्हें मिस यूनिवर्स इंडिया 2010 पेजेंट में सेकेंड रनर अप के रूप में ताज पहनाया गया था। हेगड़े ने मस्किन की तमिल सुपर हीरो फिल्म मुगामुदी से अपनी शुरुआत की। इसके बाद इन्होंने कई तेलुगु और हिंदी फिल्मों में काम किया है और इसने कई सफल फिल्मों में काम किया है, जिनमें से most eligible bachelor, Ala Vaikunthapurramuloo, DJ Housefull चार और महर्षि हैं। इस लिस्ट में नंबर तीन पर हैं Rakul Preet Singh. दोस्तों, Rakul Preet Singh एक क्यूट फिल्म अभिनेत्री और मॉडल है जो मुख्य रूप से तेलुगु, तमिल, हिंदी और कन्नड़ फिल्मों में काम करती हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत कॉलेज में मॉडलिंग से की थी। इस दौरान इन्हें कन्नड़ फिल्म गिल्ली 2009 में काम करने का मौका मिला, जो इनके करियर की पहली फिल्म थी। इसके बाद इन्होंने कई सफल फिल्मों में काम किया, जैसे एन जी के 2019, सरेनोडू 2016, ध्रुव 2016, दे दे प्यार दे 2019, जया जानकी नायक 2017 में काम किया है।
नंबर चार, Kajal Aggarwal. दोस्तों, Kajal Aggarwal भारत में सबसे लोकप्रिय तेलुगु फिल्म अभिनेत्रियों में से एक है। इन्होंने तेलुगु, तमिल और बॉलीवुड फिल्मों में काम किया है। Kajal Aggarwal ने अपने करियर की शुरुआत 2004 में ही की थी। इनकी पहली फिल्म क्यों हो गया ना थी, इस फिल्म में एक अभिनेत्री के रूप में इन्होंने काम किया। और फिर 2009 की फिल्म मगधीरा ने इनके करियर में एक महत्वपूर्ण मोड़ दिया, जिससे इसे भारत में पहचान मिली। इनकी बेस्ट फिल्म आचार्य 2022, मोसा गल्लू 2021, मुंबई सागा ये हैं। नंबर पाँच, श्रुति हसन। दोस्तों, श्रुति हसन एक शानदार भारतीय अभिनेत्री हैं जो एक मॉडल होने के साथ साथ एक गायिका भी हैं। यह मुख्य रूप से तेलुगु, तमिल और हिंदी भाषा की फिल्मों में काम करती हैं। इन्होंने कई सफल फिल्में दी हैं। इनकी हिट फिल्म क्रैक 2021, श्री मंथुडू 2015, गब्बर सिंह 2012, रमैया वस्तावैया 2013 और गब्बर इज़ बैक 2015 हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत अपने पिता के प्रोडक्शन हाउस से की थी। नंबर छः, Tamanna Bhatia. दोस्तों, Tamanna Bhatia के करियर की शुरुआत 2005 से हुई थी। पहले यह इतनी लोकप्रिय नहीं थी। यह बॉलीवुड फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। इन्होंने कई सुपरहिट फिल्मों में भी काम किया है। 2014 में बाहुबली फिल्म में आने के बाद से यह प्रसिद्ध हो गई। इनकी हिट फिल्म सिटीमार 2021, उस्ताद 2021, एक्शन 2019 आदि हैं। नंबर सात, सामंथा अक्किनेनी। दोस्तों, सामंथा अक्किनेनी फिल्मों में सबसे लोकप्रिय और सबसे अधिक भुगतान पाने वाली अभिनेत्री हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत मॉडलिंग से की थी। इसकी पहली फिल्म ये माया चेसावे 2010 थी, जिसने पर्दे पर काफ़ी पसंद किया गया था। इसके बाद इन्होंने सुपर डीलक्स 2019, माजिली 2019, मर्सल 2017, ए आ 2016, थेरी 2016, पुत्र सत्यमूर्ति 2015 जैसी कई सफल फिल्मों में काम किया। नंबर आठ, राशि खन्ना। दोस्तों, राशि खन्ना एक लोकप्रिय तमिल और तेलुगु फिल्म अभिनेत्री हैं। इन्होंने कई नई फिल्मों में काम किया है जिन्हें पर्दे पर काफ़ी पसंद किया गया है। इनकी सफल फिल्में हाइपर 2016, श्रीनिवास कल्याणम 2018, शिवम 2019, विश्व प्रसिद्ध प्रेमी 2020, भ्राम 2021, थोली प्रेमा 2018 थी।
नंबर नौ, Anushka Shetty. दोस्तों, महारानी देवसेना के नाम से मशहूर Anushka Shetty अपने तमाम फैंस के दिलों में बसी हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत तेलुगु फिल्म सुपर से की थी। इसके बाद इन्होंने कई सफल फिल्मों में काम किया है और इन्हें 2022 में साउथ की टॉप 10 अभिनेत्रियों के रूप में भी जाना जाता है। नंबर 10, निधि अग्रवाल। दोस्तों, निधि अग्रवाल एक भारतीय मॉडल, डांसर और अभिनेत्री हैं जो बॉलीवुड और तेलुगु फिल्मों में दिखाई देती हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत फिल्म मुन्ना माइकल 2017 से की थी। निश्चित रूप से एक नई अभिनेत्री जिन्होंने कई बड़ी फिल्मों में काम किया है। इनकी हिट फिल्म मिस्टर मजनू 2019, भूमि 2021, सव्यसाची 2018, ईश्वरन 2021 हैं। तो दोस्तों, ये थी top 10 beautiful south actress से जुड़ी कुछ खास बातें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में पास में बने बेल आइकन बटन को ज़रूर ऑन कर लेना ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का आभार। फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।